इस वीडियो में हम बात करेंगे पाकितान केसी अंडेट इंडेक्स की जो है परफॉर्मस के बारे में और आज की जो बुलिश मार्केट रही है उसको डिसकस करेंगे इस वीडियो को एंड तक जरूर देखेगा और अगर आप हमारी चैनल पर न्यू है तो इस चैनल को सब्स इस चैनल को सब्सक्राइब करें और या मार्केट की बात करें और चार्ट काफी बैद्डीरीं किसम की ख्लोजिंग आई ए तक्रीबें 579 पॉइंट पॉइंट किया है और वॉल्यूम की सइट पर बात करें तो प्राइशन और सपोर्टिंग बॉलिश मोग मुव लाइक के आगे चलके बुलिश मोवमेंट यह वह अच्छा स्ट्रॉंग बन सकता है जहां पर वॉलिम आप के सी हंडेड इंडेक्स के देख सकते हैं 398.482 मिलियन शेर्स का काम हो है और और शेर मार्केट की बात करें तो 661 की मुलियन करदों कैसे मुलियन के ऊकता है और देख थै़ तो काफी टाइम के वापिस मार्किट में इतना ज्यादा काफी जादा काम हुआ है काफी टॉप एक्टिव रहे हैं और युनिटी जैसे चलता रहा है काफी बुलिश हुआ है इस टाइम पे लेकिन इस टाइम पे जंप करना फ्रेश पॉजिशन के लिए थोड़ा रिस्की हो सकता है तो इसलिए आई वुड सजेस्ट के मालब प्रॉ स्लाइडली प्रॉफिट टेकिंग करते रहें लाइक कुछ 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 पुजिशन को अफ्लोड करके प्रॉफिट टेकिंग कर ली जाए तो वह ज्यादा बेटर रहे हैं क्योंकि मार्केट बढ़ चुकी है तो मुस्ट वाबली के वीकेंड के अपर मार्केट के अंदर ज सकती है अगर हम चार पैर्टन की स्पैसिफिक लिए बात करें दूसरी चीजी है कि आउटकम है जो के 23 तक फाइनल हो जाएगा और मुस्ट पॉबली चांसे यहीं के पाकिसान को ग्रेलिस में छोड़ा जाए क्योंकि पाकिसान के अंदर पाकिसान की जो एफॉर्ट है फॉ सब्सक्राइब करें तो काफी बैड होगा और वह इंडेक्स की ओपर ओवर्राल एकॉनिमी के ओपर काफी बुरी तरह से इंपैक्ट कर सकता है बड़ उसके चांसे जहें वह रैलेटिवली बहुत लो हैं लाइक आप समझें अगर वो चांसे भी अगर हम में चोड़ा जाएगा और रहने दिया जाएगा और उसके साथ साथ वाइट लिस्ट के जांसे लोगर हैं सो डाट्स आर इनीचल एक्सपेक्टेशन रिगार्डिंग दी एफटी आउटकम बड्लेट सी के मार्केट के अंदर किस तरह की न्यूज आती हैं सारी चीज़ें क मार्केट को बहुत दा बुलिश कर दिया कर आप कहीं पे भी देखेंगे किसी भी फॉरम के उपर तो महां पे सिफ और बुलिश न्यूज ही चल रही है मार्केट के लिए कि इस सेक्टर की यह एक्स्पेक्टेड ग्रोथ आ गई है यहां पर ऑई सेक्टर के जिन्द है यह मार्केट के अंदर प्रेशर के अंदर है लेकिन अभी हमारे इंडेक्स चल रहे हैं हमारी कंपनी सब्सक्राइब कर देखा जाए तो जो कॉपट है उन्होंने आज बहुत ज्यादा सेलिंग की है तक्रीवन 3.03 मिलियन वर्थ के शेयर सेल किया है और उनकी सबसे ज़्याद उन्होंने जहें सबसे जादा सेलिंग किया बाकि जो फॉरन इंडिवीजल और ओवर्सीज पाकिसानी था उनकी लिए पॉजिशन बहुत कोई ज्यादा नहीं थी बिल्कुल मार्केट के उन्होंने सेल किया है और अगर हम लोकल साइट पर देखें तो बैंक्स ने और आपने पॉजिशन को उफलोड कर सकें बट पॉइंट इस यहां पर हो सकता है कि गउइंग फॉरवर्ड जो इंडिवीजल थे वो ट्रैप हो जाएं आर एक्स्टेशन के हो सकता है ट्रैपो जाएं बिकोस दे आर सेलिंग अट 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 जब बाकि सब बाइं तो जब आपनी हैवी सेलिंग जए वह बीटिलाइजर सेक्टर के अंदर की है और उसके बाद जो सेकिंड है उनकी वह सेमिट सेक्टर के अंदर रही है जबकि अगर हम दूसरी साइट पर देखें बाइंक सरफ तो मूचल फंड काफी स्टॉंग रहे कल भी मूचल फंड ने किया था और आज भी मूचल फंड ने हैवी बाइंग किया और जादा पॉजिशन जो ने बिल्ड की है वह की है बैंक्स के अंदर और उसके बाद अगर देखी जाए तो उनकी जो मेजर पोजिशन है वह है फर्टिलाइजर के अंदर और इसी तरह सेकंड है वह हमारे इंश इंशूरंस कंपनी और इंशूरंस कंपनी ने भी अपनी जो मैसे पोजिशन है वह सिमिश्व कर के लिए मूचल फंड और इंशूरंस कंपनी काफी अग्रेसिव नजर आ प्र गई एंग फोबर था इंडिवीजल एंट्री लेंगे मार्केट में बाइंग के तरफ तो let's see that so these are the numbers for today's swipilipi now let's move on to the technical side of index आज अगर हम चार पैटन देखे तो मार्केट जह हो अल्मोस इस शॉर्ट तर्म लेवल पे ट्रेट कर रही है अगर हम चैनल बना एक शॉर्ट तर्म चैनल this one so market is trading in this range तो यहां पर आप अपे आप क्लेरली देख सकते हैं अगर इंडेक्स तरह से चल रहा है बट्गेश बनेगी तुम पर वनेगी जब पार्टिव का पॉजरिट ऑपकम आएगा और मार्केट के लिए इस ताह से तेजी रहेगी तो उस तैंप पे यह पूजिएन बन सकती है ऑल्दो के जो कैंडल बनी है अकॉर्डिंग डिस कैंडल इट्स अब अट्रक्टिंग के इन्वेस्टर्स को क्योंकि यह एक अच्छी कैंडल बनी है बिग बुलिश मूव आया उसके साथ सब वॉल्यूमाट्रिक ग्रोथ आई है अच्छी को यहां पर सस्टेंग गया और बैक टू बैक सेशन में जैसे हम यहां देगे 600 और यहां पर तक करीवन साड़े 500 पांसों तो यह चेसो और यह साड़े पांसों मिला कि जैए हो चुके हैं तक करीबन साड़े 1100 पॉइंट जैए वह मार्केट ने इन दो दिनों में है वह गेंगे हैं सो अल्मॉस्ट्री देज में 3 देज कंदर यह पॉइंस यह यह आए हैं यहां पर भी मार्केट ने इसक्वाइंट गेंगे तक करीवन सकरिवन तक करीवन सो अगर देखा जातों तो तीन दिन से मार्केट की तो परफॉर्मस काफी स्टॉंग रही है तो most प्रफिट के अपर जा सकती है और मार्केट जैब अपने लेवल को चीफ कर सकती है तो अच्छेट चांसे ओके और हमारे जो लॉंगर टर्म ट्रेंड अगर आम उसको भी यहां पर लेस कर दें तो विल सी अगर आप यहां पर देखो तो अल्मोस्ट यही एरिया जो निकल कर आ रहा है 42,000 का के मार्केट जैब इस एरिया के आसपास आके जो वह रिजिस्ट कर सकती है सब्सक्राइब तो आप उससे अपने आपको अपने प्रॉफिट को जैवा सेव रख सकें अगर मार्केट जैव अपने सब्सक्राइब कर सकता है जहां पर रिभाई के जा सकता है कि मार्केट सस्टेन करती है तो ऑदरवाइज जैए वह मार्केट को जाने थे और जैसे के मार्केट चली है दो दिन में इन माय विई तो यह बहुत ही रैपिड मुव दिया है मार्केट ने अगर जिए ग्रेज्यल मुव होता तो यह काफी बैतर होता और लॉन्ट टूम के लिए काफी अच्छा होता बढ मार्केट अपने पीक पे थी और मार्केट जाहें वो डिक्लाइन होने के लिए मुव बना रही होती है तो मोस्ट पॉबली के इस ताइम ऐसा नहों बड़ यह सिर्ट अमागर और नोबडी इंडिकेंट कंट्रॉल दा मांकर फर्स तो इसलिए इस टॉप लॉश्ट का खास य और एक अच्छा रिटन जए वो बन सकें so hopefully you like this video अगर आपको पसंद आई तो comment ज़रू कीजिएगा like करें, share करें and subscribe the channel if you haven't subscribed yet thank you so much for watching this entire video